नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हिंदू परंपराओं से जुड़े हुए वैज्ञानिक तर्क। तो आइए शुरू करते हैं। ज़मीन पर बैठकर भोजन करना। भारतीय संस्कृति के अनुसार ज़मीन पर बैठकर भोजन करना एक अच्छी बात होती है। इसका वैज्ञानिक तर्क है, पालथी मारकर बैठना एक प्रकार का योग आसन है। इस पोजीशन में बैठने से मस्तिष्क शांत रहता है और भोजन करते वक्त अगर दिमाग शांत हो तो पाचन क्रिया अच्छी रहती है। इस पोजीशन में बैठते ही खुद ब खुद दिमाग से एक सिग्नल पेट पेट तक जाता है कि वह भोजन के लिए तैयार हो जाए। दूसरा है हाथ जोड़कर नमस्ते करना। जब किसी से हम लोग मिलते हैं तो हाथ जोड़कर नमस्ते करते हैं। इसका वैज्ञानिक तर्क है, जब सभी उंगलियों के शीर्ष एक दूसरे के संपर्क में आते हैं और उन पर दबाव पड़ता है, एक्यूप्रेशर के कारण उनका सीधा असर हमारी आँखों, कानों और दिमाग पर पड़ता है, ताकि सामने वाले व्यक्ति को हम लंबे समय तक याद रख सकें। दूसरा तर्क यह भी है कि हाथ मिलाने यानी पश्चिम सभ्यता की बजाय अगर हम नमस्ते करते हैं तो सामने वाले के शरीर के कीटाणु आप तक नहीं पहुँच सकते। अगर सामने वाले को स्वाइन फ्लू भी है तो वह भी तो वह वायरस आप तक नहीं पहुंचेगा। भोजन की शुरुआत तीखे से और अंत में मीठे से। जब भी कोई धार्मिक या पारिवारिक अनुष्ठान होता है तो भोजन की शुरुआत तीखे से करते हैं और अंत मीठे से होता है। इसका वैज्ञानिक कारण है, तीखा खाने से हमारे पेट के अंदर पाचन तत्व एवं अम्ल सक्रिय हो जाते हैं। इससे पाचन तंत्र ठीक तरह से संचालित होता है। अंत में मीठा खाने से अम्ल की तीव्रता कम हो जाती है, इससे पेट में जलन नहीं होती है। पीपल की पूजा करना। तमाम लोग सोचते हैं कि पीपल की पूजा करने से भूत प्रेत दूर भागते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका वैज्ञानिक तर्क है, इसकी पूजा इसलिए की जाती है ताकि इस पेड़ के प्रति भी लोगों का सम्मान बढ़े और उसको काटे नहीं। पीपल ही एकमात्र ऐसा पेड़ है जो रात में भी ऑक्सीजन प्रवाहित करता है। दक्षिण दिशा की तरफ सिर करके सोना। दक्षिण की तरफ कोई पैर करके सोता है तो लोग कहते हैं कि बुरे सपने आएंगे, भूत प्रेत का साया आ जाएगा आदि आदि, इसलिए उत्तर की ओर पैर करके सोएं। इसका वैज्ञानिक तर्क है, जब हम उत्तर की ओर सिर करके सोते हैं तो हमारा शरीर पृथ्वी की चुंबकीय तरंगों की सीध में आ जाता है। शरीर में मौजूद आयरन यानी लोहा दिमाग की ओर संचालित होने लगता है। इससे अल्जाइमर, पार्किंसन या दिमाग संबंधी बीमारियाँ होने का खतरा बढ़ जाता है। यही नहीं, रक्तचाप भी बढ़ जाता है। सूर्य नमस्कार। हिंदुओं में सुबह उठकर सूर्य को जल चढ़ाने एवं नमस्कार करने की परंपरा है। इसका वैज्ञानिक तर्क ये है कि पानी के बीच से आने वाली सूर्य की किरणें जब आँखों में पहुँचती हैं, तब हमारी आँखों की रोशनी अच्छी हो जाती है। सिर पर चोटी रखना। हिंदू धर्म में ऋषि मुनि सिर पर चोटियाँ रखते थे, आज भी रखते हैं। इसका वैज्ञानिक तर्क है, जिस जगह पर चोटी रखी जाती है, उस जगह पर दिमाग की सारी नसें आकर मिलती हैं। इससे दिमाग स्थिर रहता है और इंसान को क्रोध नहीं आता है, सोचने की क्षमता भी बढ़ती है। चरण स्पर्श करना। हिंदू मान्यता के अनुसार जब भी आप किसी बड़े से मिलें तो उनके चरण स्पर्श करें। यह हम बच्चों को भी सिखाते हैं ताकि वे बड़ों का आदर करें। इसका वैज्ञानिक तर्क है, मस्तिष्क से निकलने वाली ऊर्जा हाथों और सामने वाले पैरों से होते हुए एक चक्र पूरा करती हैं। इसे क्रॉस्मिक एनर्जी का प्रभाव कहते हैं। इसमें दो प्रकार से ऊर्जा का प्रभाव होता है, या तो बड़े के पैर से होते हुए छोटों के हाथों तक या फिर छोटों के हाथों से बड़ों के पैरों तक। व्रत रखना। कोई भी पूजा या त्यौहार होता है तो लोग व्रत रखते हैं। इसका वैज्ञानिक तर्क है, आयुर्वेद के अनुसार व्रत करने से पाचन क्रिया अच्छी होती है और फलाहार लेने से शरीर का डिटॉक्सिफिकेशन होता है, यानी उसमें से खराब तत्व बाहर निकलते हैं और शोधकर्ताओं के अनुसार व्रत करने से कैंसर का खतरा कम हो जाता है। हृदय संबंधी रोगों, मधुमेह आदि रोग भी जल्दी नहीं लगते हैं। क्यों लगाया जाता है सिंदूर? शादीशुदा हिंदू महिलाएँ सिंदूर लगाती हैं। इसका वैज्ञानिक तर्क है, सिंदूर में हल्दी, चूना और मरकरी होता है। यह मिश्रण शरीर के रक्तचाप को नियंत्रण करता है। चूँकि इसमें यौन उत्तेजनाएँ भी बढ़ती हैं, इसलिए विधवा औरतों के लिए सिंदूर लगाना वर्जित है। इससे स्ट्रेस कम होता है। तुलसी के पेड़ की पूजा। तुलसी की पूजा करने से घर में समृद्धि आती है, सुख शांति बनी रहती है। इसका वैज्ञानिक तर्क है, तुलसी इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है। लिहाजा अगर घर में पेड़ होगा तो इसकी पत्तियों का इस्तेमाल भी होगा और उससे बीमारियाँ भी दूर होंगी। तो ये थे कुछ वैज्ञानिक तर्क। आप इनको आजमाइए और अपने घर से बहुत सारी बीमारियों को भगाइए। धन्यवाद।